बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सोहा और आप देख रहे हैं मेरा चैनल iFoodie. तो आज लेकर आई हूँ रेसिपी मैं Vanilla Custard Ice cream की रेसिपी। आपने वनीला आइसक्रीम तो बहुत से खाए होंगे, लेकिन आज जो मैं बना रही हूँ Vanilla Custard ice cream है और ये सिर्फ़ और सिर्फ थ्री इंग्रेडिएंट्स में बन जाने वाली रेसिपी है। बहुत ही सिंपल रेसिपी है। तो आए चले इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन में लिया है एक कप दूध और फ्लेम बिल्कुल स्लो रखूँगी मैं यहाँ पर और शामिल करूँगी इसमें शुगर वन cup. शुगर और मिल्क को शामिल करने के बाद आप थोड़ी देर इसे अच्छी तरीके से चलाएं और उसके बाद अपना फ्लेम बिल्कुल स्लो कर लें, फ्लेम हाई नहीं होना चाहिए। जब तक ये यहाँ पर उबल रहा है, दूसरी साइड में वहाँ पर बना रही हूँ अपना कस्टर्ड। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है हाफ़ कप मिल्क, उसमें मैं तीन चम्मच शामिल कर रही हूँ वनीला कस्टर्ड के। अच्छी तरीके से शामिल करने के बाद आप कर लें इसे मिक्स, ताकि कोई भी लम्स ना रह जाए। अच्छी तरीके से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ यहाँ पर। और साइड में हमने जो फ्लेम पे दूध रखा था वो भी उबल चुका है। तो यहाँ पर आप, आपने स्लो स्लो जो है वो ऐड कर लेना है अपना कस्टर्ड का मिक्सचर। कस्टर्ड का मिक्सचर मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ स्लोली और अपना फ्लेम जो है वो आपने बिल्कुल स्लो रखना है, यानी बिल्कुल लो फ्लेम होगा आपका, वरना ये जो है वो बहुत जल्दी थिक हो जाएगा। अच्छा, इसकी थिकनेस आप देख लें, इस तरह की ही इसकी थिकनेस होनी चाहिए, ना इससे बहुत ज़्यादा हो और ना ही बहुत ज़्यादा रनी टेक्सचर हो, क्योंकि हमें क्रीम के लिए बहुत, आइसक्रीम के लिए बहुत क्रीमी सा जो है वो स्ट्रक्चर चाहिए होता है। अब इसे ना मैं किसी बॉल में निकाल लूँगी और निकालने के बाद आपने अपने किचन काउंटर पर रख लें इसे किसी भी साइड पर जहाँ पर हवा आ रही हो और ये बहुत जल्दी ठंडा हो जाए। अब यहाँ पर मैंने एक मिक्सिंग जार लिया है। इस रेसिपी को बनाने के लिए ना आपको यहाँ पर बिल्कुल भी इलेक्ट्रिक बीटर की ज़रूरत नहीं है, आप मिक्सिंग जार में भी बना सकते हैं इस रेसिपी को। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है dairy Cream, ये विप्ड क्रीम नहीं है, dairy Cream है। मिक्सिंग मिक्सिंग जार में डालने के बाद मैं इसे जो है वो पाँच से छः दफ़ा अच्छी तरह जो है वो मिक्स करूँगी ताकि उसका जो क्रीमी सा टेक्सचर बन जाए। अब यहाँ पर हमारा जो वनीला कस्टर्ड है ना, ये अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है और यहाँ पर मेरा जो dairy Cream है वो भी बहुत अच्छी तरीके से जो है वो हो चुका है ग्राइंड। अब मैं यहाँ पर जो है ऐड कर दूँगी अपना वनीला कस्टर्ड इसमें और ऐड करने के बाद इसमें ऐड करेंगे हम वनीला एसेंस वन टेबल स्पून। इससे जो है ना वो बहुत अच्छे से जो है फ्रेगनेंस आ जाती है आइसक्रीम में। पाँच से छः दफ़ा मैंने इसे ब्लेंड किया है दो दो मिनट रुक कर, और ये देखें ये कितना क्रीमी सा हो गया, बिल्कुल रिबन लाइक स्ट्रक्चर। हमें बिल्कुल इसी तरह का चाहिए। किसी भी बॉल में आप निकाल लें, किसी भी कंटेनर में निकाल लें इसे अच्छी तरह से। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ टूटी फ्रूटी और थोड़े से जो है वो बादाम मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पर कट किए हुए।
ये देखें कितना क्रीमी सा है। अब आपने इसे कवर कर देना है, चाहे तो आप किसी शीट से कवर कर लें या फिर प्लास्टिक बैग से कवर कर लें। मैंने यहाँ पर फॉइल पेपर से कवर किया। अगर आपके पास फॉइल पेपर नहीं है तो आप किसी भी तरह के प्लास्टिक शीट से भी कवर कर सकते हैं। इसे कवर करने के बाद ना तीन घंटे के लिए मैं यहाँ पर इसे फ्रिज में रख दूँगी और तीन घंटे के बाद जो है ना वो यहाँ पर मैं लेकर आती हूँ। ये देखें, यहाँ पर इसे तीन घंटे हो चुके हैं। अब इसे वापस से आपने मिक्स करना है और आप चाहें तो मिक्सिंग जार में इसे डालकर एक बार वापस से जो है वो मिक्स कर लें। मैंने एक बार वापस से मिक्सिंग जार में डालने के बाद इसे मिक्स कर लिया है, अच्छी तरीके से जो है वो ब्लेंड कर लिया था। अब यहाँ पर जो है वो मैं कंटेनर ले रही हूँ। अब फाइनली हमारा जो ये फ्रीज करने का टाइम आ गया। थोड़ी सी टूटी फ्रूटी मैं ऊपर जो है वो डेकोरेट कर लूँगी इसमें। अब इसे जो है वो आप पाँच से छः घंटे के लिए रख दें डीप फ्रीज़र में, या तो फिर पूरी रात के भी रख सकते हैं। यहाँ पर पाँच से छः घंटे हो चुके हैं और ये देखें कितने अच्छी तरीके से जम चुका है। लेकिन इसके ऊपर आप देख सकते हैं किसी भी किस्म का जो है वो क्रिस्टलाइजेशन नहीं हुई, यानी बर्फ़ से नहीं जमा, ये बहुत क्रीमी सा नज़र आ रहा होगा। अब इसे निकालने के प्रोसेस है, तो निकालने के लिए ना आपने सिंपली कुछ नहीं करना, अपने हाथों को इसके ऊपर रब करेंगे इस तरह से और ये साइडों से ख़ुद निकलना शुरू हो जाएगा। ये देखें, ये इस तरह साइडों से ख़ुद से निकलना शुरू हो जाएगा। इस किसी भी प्लेट में डाल लें, कट कर लें, इंजॉय करें। और अगर मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो मेरे चैनल पे जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। रखें अपना ढेर सारा ख्याल, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़।